Chucky B.
OnePlus 10R जो चाइना में लॉन्च हुए OnePlus ace का rebranded version होने वाला है और कल ही इंडिया में लॉन्च होगा। Fast refresh rate AMOLED display, new five M flagship grade processor, Sony I M X seven double six camera sensor, one fifty watt super fast charging and many more. दोस्तों आज मैं OnePlus ace या तो फिर oneplus 10R का unboxing बताने वाला हूं जो इंडिया में फ्लैगशिप परफॉर्मेंस के साथ आने वाला है। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं Techie Street और जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले हमारी चैनल में देखने को मिलता है। तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला वो देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए और हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अनबॉक्सिंग से शुरू कर लेते हैं। ये है OnePlus ace का लंबा सा बॉक्स। बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं और साइड में भी बड़ा सा ब्रांडिंग मिल जाता है। इस कार्डबोर्ड बॉक्स में यूजर मैनुअल, OnePlus के स्टिकर, सिम टूल मिल जाएंगे। फोन को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं और ये है 160 वेट का सुपर वुक पावर एडाप्टर जो P P S, P D और Q C charging को भी सपोर्ट करता है, यानी लैपटॉप टैबलेट को भी इस चार्जर से चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पे type C to C cable मिल जाता है जो रेगुलर केबल से थोड़ा मोटा मिल जाता है, क्योंकि चार्जिंग आउटपुट भी बड़ी है तो केबल भी अच्छा होना चाहिए। और आखिरी में ब्लैक कलर में केस मिल जाता है। बस बॉक्स में यही सब कुछ मिलता है। फोन के प्लास्टिक रैप को हटा लेते हैं और बात करते हैं फोन की डिजाइन और बिल्ड। फोन यहाँ पे दो कलर्स में मिल जाता है, ब्लैक एंड ब्लू, और ये ब्लैक कलर है। OnePlus ace की डिजाइन देखें तो OnePlus के प्रीवियस वर्जन से डिफरेंट देखने को मिल जाती है। जैसे कि OnePlus के फोन्स में ज़्यादातर फोन्स राउंडेड फ्रेम के साथ आते हैं, लेकिन यहाँ पे फ्लैट फ्रेम मिल जाती है और जो बैक देखे वो भी फ्लैट मिल जाता है। कैमरा मॉड्यूल भी इस बार डिफरेंट देखने को मिल जाता है, जहाँ पे मेन कैमरा लेंस साइज में थोड़ा बड़ा देखने को मिल जाता है। और, और oneplus 10R या तो फिर OnePlus Ace phone gaming phone को फोकस करके बनाया गया है, क्योंकि इस फ़ोन में हाई परफॉर्मेंस गेमिंग एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और गेमिंग फ़ोन के हिसाब से फ़ोन की जो थिकनेस है ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे फ़ोन की थिकनेस करीब 8.2 mm की है और वेट करीब 186 ग्राम्स का ही है, जो रेगुलर गेमिंग फ़ोन के कंपेयर में 10% हल्का कह सकते हैं। फ़ोन की फील की बात करें तो बहुत ही कम फ़ोन ऐसे होते हैं जो बड़ी स्क्रीन के साथ आते हैं लेकिन वेट में हल्के होते हैं। तो यहाँ पे इन हैंड फील तो ऑब्वियसली अच्छी ही मिलने वाली है क्योंकि वेट में हल्का है ये। और फ़ोन की बैक डिज़ाइन कुछ स्पेशल देखने को मिल जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, ब्लैक वर्जन में एसिमेट्रिक टेक्सचर डिज़ाइन मिल जाती है और हाफ पोर्शन में क्लासिक मैट ब्लैक दिया गया है। और अदर हाफ में जैसे कि देख सकते हैं इलेक्ट्रो ऑप्टिकल वाटरफॉल प्रोसेस का यूज़ किया गया है, यानी ये ग्रेडियंट स्ट्रिप नेचुरली बनाई गई है। यहाँ पे फ़ोन की इन हैंड फील भी बहुत ही अच्छी मिल जाती है। अब बात करते हैं oneplus 10R या तो फिर एस के फ्रंट की। फोन में 6.7 इंच की फ्लेक्सिबल एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है और ये सेंट्रल पंच होल वाली डिस्प्ले है। रिजोल्यूशन फुल एच डी प्लस मिल जाता है और मैक्स ब्राइटनेस लेवल 950 नीट्स तक मिल जाती है और रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की मिलेगी। और ये डिस्प्ले 10 बिट कलर के साथ आती है, यानी रेगुलर डिस्प्ले से इस डिस्प्ले में कलर्स ज़्यादा मिल जाएंगे।
साथ में H D R ten plus का सर्टिफिकेशन भी मिल जाता है और स्क्रीन में touch sampling rate seven twenty hertz का मिल जाता है। ऑल ओवर फोन में डिस्प्ले भी सुपर मिल जाती है, साथ में स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाते हैं, लेकिन डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट यहाँ पे नहीं मिलेगा। OnePlus 10R या तो एस में परफॉर्मेंस की बात करें तो Dimensity eight one double zero max processor मिल जाता है, जो टी एस एम सी के 5 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बना है। मैक्स क्लॉक स्पीड 2.85 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। डायमेंसिटी 8100 मैक्स में रेगुलर वर्जन से ए आई परफॉर्मेंस में बूस्ट मिल जाता है, यानी नाइट वीडियो शूटिंग में नॉइस कम से कम देखने को मिलेगी। It means low light video super मिल जाएगी। साथ में गेमिंग में भी ऑप्टिमाइजेशन मिलेगा compare to regular 8100। Gaming में एक्सट्रीम फ्रेम स्टेबलाइजेशन मिलेगा और ग्राफिक भी ज़्यादा स्मूथ मिलेंगे। फ़ोन में antutu score देखें तो 8 लैक्स के ऊपर मिल जाते हैं, यानी Snapdragon triple eight plus processor के अराउंड मिल जाता है। फ़ोन में रैम L P D D R five मिल जाती है और स्टोरेज U F S three point one मिल जाता है और रैम को एक्सटेंड भी कर सकते हैं। ओवरऑल फ़ोन में गेमिंग एक्सपीरियंस सुपर मिलेगा। High end gaming high setting पे आसानी से खेल सकते हैं, हाई फ्रेम रेट पे भी खेल सकते हैं और फ्रेम ड्रॉप इश्यू भी कम से कम देखने को मिलेगा। साथ में फ़ोन में एक्स एक्सिस लीनियर मोटर भी मिल जाएगी, यानी रियल टाइम गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। और गेमिंग एक्सपीरियंस तो अच्छा ही मिलने वाला है क्योंकि फ़ोन में इंडिपेंडेंट डिस्प्ले चिप भी मिल जाती है जो लो फ्रेम रेट की गेम में फ्रेम इंसर्टेशन का भी काम करती है, यानी 60 एफ पी एस की गेम है तो वो करीब 90 या 120 एफ पी एस तक फ्रेम रेट भी मिलेगी। OnePlus 10R या तो एस में कैमरे की बात करें तो rear facing triple camera setup मिल जाता है। जनरली OnePlus के बजट फ़ोन में कैमरा इतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे कैमरा में इंप्रूवमेंट मिलेगा। Main camera Sony I M X seven double six sensor मिल जाता है, जो एक टाइम का फ्लैगशिप सेंसर था जो 2 साल से मार्केट में है और बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ कैप्चर करता है और बहुत ही सारे मिड सेगमेंट के फ्लैगशिप फ़ोन में देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे सेंसर साइज़ भी बड़ी दी गई है, one is to one point five six inch की मिल जाती है, यानी लो लाइट में भी यहाँ पे फ़ोटोज़ अच्छी मिलेगी। साथ में ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का भी फीचर मिल जाता है। सेकेंडरी 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाता है और थर्ड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिल जाता है और सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी सेंसर मिल जाता है। आप यहाँ पे फोटोज़ के सैंपल्स देख सकते हैं। ओवरऑल दूसरे OnePlus के बजट फ़ोन के कंपेयर में यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। फोटोज़ काफ़ी अच्छी मिलती है, डे टाइम लो लाइट काफ़ी अच्छी फोटोज़ मिलेगी, इवन मैक्रो फोटोज़ भी बहुत ही सुपर्ब मिल जाती है।
अब बात करते हैं फ़ोन में बैटरी की। फ़ोन में परफॉर्मेंस के अलावा एक और आई कैचिंग हाईलाइट मिल जाती है। फ़ोन में 150 वेट का सुपर फ्लैश चार्जिंग टेक्नोलॉजी का यूज़ हुआ है। फ़ोन में आप कोई भी वेरिएंट लेते हैं लेकिन बॉक्स में 160 वेट का super VOOC fast charger adapter मिलेगा और high end fast charging cable भी मिल जाता है। साथ में फ़ोन में dual cell fast charging battery मिल जाती है। फ़ोन में कस्टम बैटरी मैनेजमेंट चिप भी लगी है और इस बैटरी मैनेजमेंट की वजह से बैटरी को 1600 बार चार्ज करने के बाद भी बैटरी लाइफ 80% तक रिमेनिंग रहती है, जो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि कई लोग ऐसा सोचते हैं कि हाई वोल्ट चार्जिंग से बैटरी की जो लाइफ है वो कम हो जाती है। अब बैटरी चार्जिंग की बात करें तो 5 मिनट चार्ज करने पे 47% तक बैटरी चार्ज हो जाती है, 10 मिनट चार्ज करने पे 80% बैटरी चार्ज हो जाती है और 100% चार्ज होने के लिए 14 मिनट्स और 25 सेकंड्स लगते हैं, जो अच्छी बात है। OnePlus 10R की इंडिया में प्राइस की बात करें तो मेरे हिसाब से बेस वेरिएंट की जो प्राइस है वो करीब 35 से 38,000 तक आ सकती है। कंक्लूजन पे आए तो फ़ोन में परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग मिल जाता है, डिस्प्ले भी अच्छी मिल जाती है, कैमरा भी एबोव एवरेज मिलता है और बैटरी चार्जिंग भी सुपर फास्ट मिल जाता है। लेकिन दोस्तों OnePlus 10R के एक दिन बाद ही Realme GT Neo 3 launch होने वाला है, जो सेम ही स्पेक्स के साथ आने वाला है। सभी कुछ सेम ही है एक्सेप्ट डिज़ाइन, लेकिन प्राइस OnePlus 10R से 4 से 5 हज़ार कम हो सकती है। और मैंने Realme GT Neo 3 का ऑलरेडी डिटेल रिव्यू अपलोड कर दिया, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, ज़रूर से देख लें। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं OnePlus 10R या तो फिर एस के बारे में कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में आना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.